नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर आज हम आपको डेरी फार्मिंग के लिए एक स्पेशल वीडियो देने वाले हैं जिसके अंदर आपको एक इस तरह की वीडियो हम देंगे किसी भी डेरी फार्मर को ये वीडियो देखने के बा होगी कभी भी बच्चडा नहीं होगा आपकी एक गाई से चार पास साल के अंदर जो है हर बार बच्चिया होने से आपकी जो डेरी फार्मिंग बड़ा लगातार बढ़ती चलिए जाएगी तो इसकी थोड़ी सी डीटेल हम लेना चाहेंगे सर से सर आपका हमारी चानल पर सर बच्चिया ही पैदा होगी 90% से अधिक बच्चिया ही पैदा होगी जो किसान भाई इस सेक्सीमें को इस्तमाल करते हैं अपने गाएं को गर्भधारन करने के लिए कृतिम गर्भधारन करने के लिए तो इसके इस्तमाल दौरा आपको 90% से अधिक बच्चिया ही पैदा ह होगी और यह जो सीमेन आता है वो सेक्स अल्ट्रा के नाम से आता है यह हाइली फर्टिलिटी सेक्स ओड़िट सीमेन है जैसा कि मैं बताना चाहूंगा कि मेरी कंपनी जो है दो एजन्सी के साथ काम करती है एक एजन्सी का नाम है उत्राखंड लाइफ्टक डपलमेंट बोर् इसका गेर रेट सिंदी थार पारकर जितने भी देशी नसल के जानवर हैं और विदेशी नसल के जानवर के सबके सेक्स ओड़िट सीमेन उपलब्ध हैं जिनके इस्तमाल से किसान भाई आपने यहां जादे अच्छी नसल की बचिया तयार कर सकते हैं और बचिया ही मिलेग अपने घर पे कर सकते हैं, आपको इसके लिए कहीं जादा दूर भागने की जूरूत नहीं है, और ना ही आपके घर पे कभी सांड का जन्म होगा, 90% कह रहे हैं कि आपके घर पे अमेशा बच्या ही पैदा होगी, ऐसा दूसरी कंपनी, और आप यहां पे संपर्क भी कर सकते ह कि आपके? जिसका नाम बैफ है इसके इसके साथ भी हम लोग काम करते हैं इनके बुल का सीमेन हमी सोट करते हैं इनकी बुल की प्रदिग्री है आप यहां पर देख सकते हैं मन चाही नसल के मुल आप यहां से ले सकते हैं जो भी आपको चाहिए और इन इन बुल के सीमेन से आप अपनी बच्चिया को जब AI कराएंगे तो 90% से अधिक बच्चिया ही पैदा करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका संपर्क सूत्र है, यह इनका नंबर है, यह इनका email ID है इनका वेब साइट है, तो सेक्स अल्ट्रा की खास बात ही है कि एक High Fertility Sex Sorted Semen है जिसका Conception Rate 49% से जादे है, और Female Purity यानि बच्चिया होने की जो दर है, वो 90% से अधिक है दोस्तों, मैं आपको एक बार फिर यही कहना चाहूँगा, यह वीडियो देखने के बाद किसी भी Dairy Farmer को Loss नहीं होगा क्योंकि आपकी Dairy Farming जो है, दूद देने वाले पस्वों सही चलती है, अगर आपकी Dairy में बार बार कटडा, बैसा या फिर बुल अगर जनम लेता है तो उससे आपकी Dairy Farming में दूद उत्पद में काफी गिरावट आती है, अगर आप इनके कंपनियों दोरा जो सिमरन दिये जाते हैं, जो इंजेक्शन दिये जाते हैं, आपकी गाएं वगारा को बैस वगारा को ग्या बिन करने के लिए, अगर आप उस सिमरन का यूज करते हैं, तो आपके 90% जो है कैफ या फिर बचडी आपके Dairy Farming में तयार होंगी, और आपके 2-4 साल के बाद जैसे जैसे आपके Dairy Farming बढ़ती जाएगी समय के कोडिंग आपको मुनाफ़ाब बढ़ता चला जाएगा, दोस्तों कर वीडियो आपको पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सस्क्राइब करना, गंटी बटन जरूर दबाना तागे आप देख पाओ, हमारे चैनल की वीडियो पूरे वल्ड में सबसे पहले